देश और दुनिया से जोड़ी हर छोटी और बड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें चिस न्यूज और किसी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइपन को दमाना नहीं भोलें पतार आपनर चार पारी तीन शतक और पानसो रण गी कारनामा किसी और ने नहीं बलकि भारत्य क्रिकेट टीम के हिट मैन रोहिश शर्मा ने कर दिखाया है जी हाँ ये वही रोहिश शर्मा है जब वो मैदान में उतरते हैं तो एक नया रिकॉर्ड अपने नाम करते हैं रोहिश शर्मा को ऐसे ही भारती क्रिकेट टीम का हिट मैन नहीं कहा जाता रोहिश शर्मा क्रिकेट का IPL हो वंडे हो या फिर T20 हो रोहिश कमाल की बल्ले बाजी करके विरोधियों के पसीनी छुड़ा चुके हैं और अब रोहिश ने अपने आपको टेस्ट क्रिकेट में भी 12 शतक जड़ कर साबित कर दिया है भारत दक्षिन अफ्रीका के खिलाफ रांची में खेले जा रहे सिरीज के तीसरे और आखरी टेस्ट रोहिश शर्मा ने ताबट तोड़ बल्ले बाजी करते हुए टेस्ट करियर का पहला दोहरा शतक ठोक दिया टेस्ट के पहले दिन रोहिश ने शानदार शतक जड़ा रोहिश सिरीज में दो शतक जड़ चुके हैं और आज अपने तीसरे शतक को दोहरे में तबदील किया रोहिश ने इस मैच में अपने टेस्ट करियर की 2000 रन भी पूरे कर लिये हैं और साथ ही टेस्ट मैच की एक सिरीज में सबसे अधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है रोहित ने अपनी डबल सेंचुरूई में 28 चौके और 5 छक्के लगाए हैं दोहरे शतक के साथ रोहित शर्माइक टेस्स सिरीज में 500 रन बनाने वाले पांचवे भारती ओपनर बन गई है रोहित ने पहले 23 रन 55 गैंदों में बनाने के बाद अगले 45 रन 78 गैंद पर बनाए रहाणे ने भी रोहित का शांदार साथ मिभाते हुए सिर्फ 70 रन में 21 अर्ध शतक पूरा किया जो भारत में उनका सबसे तेज अर्ध शतक है 32 साल के रोहित शर्मा ने तीन टेस्ट मैचों की सिरीज में तीन शतक चड़ दिये राची टेस्ट के दूसरे दिन उन्होंने ना सिर्फ अपना दोहरा शतक पूरा किया बल्कि एक ऐसा कीरतिमान अपने नाम कर लिया है जिसके बारे में उन्होंने भी नहीं सोचा होगा करियर के दौरान अपनी धर्ती पर कम से कम दस टेस्ट मैच खेल चुके खिलाडियों की सरवादिक औसत की बात करें तो रोहित ने महान औस्ट्रेलियाई बल्लेबास डॉन ब्रेडमेन को पीछे छोड़ दिया है हिटमेन से पहले विनोध मांकर, बुद्धी कुंदेरम, सुनील गावसकर और विरेंद्र सहभाग ने टेस्ट सिरीज में 500 रन बनाए है गावसकर ने ये कारणामा पांच बार किया है उन्होंने पांच टेस्ट सिरीज में 500 रन बनाए थे रोहित ने इस सिरीज में अब तक 529 रन बनाए है एचस न्यूज के लिए अभिनव शुकला की रिपोर्ट